नमस्कार दोस्तों, मैं डॉक्टर निखिल, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपसे बात करेंगे बहुत ही इफेक्टिव मेडिसिन जिसका नाम है दोस्तों bryonia alba. जब कभी भी दर्द की बात आती है तो तीन मेडिसिन जनरली कॉमन यूज की जाती है। पहले नंबर पे आता है रेस्टॉक्स, दूसरे नंबर पे आता है bryonia alba और तीसरे नंबर पे आता है arnica montana. Generally homeopathic doctor की जुबान पे हमेशा ये तीन मेडिसिन को हमेशा याद ही रहता है कि जब भी कभी दर्द हो रहा है तो ये तीन मेडिसिन जनरली यूज की जाती है। इसके अलावा भी bryonia के अल्बा के अलावा भी हमारी बॉडी में और भी मोर पर्टिकुलर सिम्टम्स प्रेजेंट होते हैं जिस कंडीशन को ठीक करने के लिए bryonia alba medicine का यूज किया जाता है। यदि आपके घर में bryonia alba medicine है, bryonia alba medicine आप यूज कर रहे हैं तो इस वीडियो को आप अंत तक जरूर देखिएगा। bryonia alba medicine हम जब भी यूज करते हैं तो मेडिसिन का जो डोज होता है, मेडिसिन का जो रिपीटिशन होता है, वह सबसे ज्यादा मायने रखता है। कब हमें व्यक्ति को 30 पोटेंसी मेडिसिन यूज करनी चाहिए, कब हमें 200 पोटेंसी यूज करनी चाहिए, कब हमें 1 एम पोटेंसी मेडिसिन को यूज करना चाहिए और कब तक रेगुलरली हम इस मेडिसिन का यूज कर सकते हैं, ये सारी जानकारी इस वीडियो के माध्यम से आपको मिलने वाली है। और ऐसे कौन से सिम्टम हमारे अंदर प्रेजेंट होते हैं तब भी हम इस मेडिसिन का यूज कर सकते हैं, ये सारी जानकारी इस वीडियो के माध्यम से आपको मिलने वाली है। यदि आप स्टूडेंट हैं, आप होम्योपैथिक प्रैक्टिशनर हैं तो इस वीडियो को आप अंत तक जरूर देखिए क्योंकि यह वीडियो आपके लिए बहुत ही इंफॉर्मेटिव होने वाला है। तो चलिए चलते हैं सीधे मोर पर्टिकुलर सिम्टम के ऊपर कि क्या-क्या सिम्टम्स हमारी बॉडी के अंदर प्रेजेंट होंगे तो हमें इस मेडिसिन का यूज करना है, क्या इसकी कॉम्प्लीमेंट्री होती है, ये सारी जानकारी मैं आपको देने वाला हूं। तो सबसे पहले सिम्टम्स आता है दोस्तों ब्रेस्ट। जब भी लेडीज के अंदर ब्रेस्ट में बहुत ज्यादा हैवीनेस फीलिंग होती हो, ब्रेस्ट बहुत ज्यादा हार्ड हो जाते हो, मेंसेस के टाइम ब्रेस्ट बहुत ज्यादा हार्ड हो जाते हैं, उसमें पेन देखने को मिलता है, उसमें दर्द देखने को मिलता है, तो उस कंडीशन को ठीक करने के लिए bryonia alba medicine का यूज किया जाता है। या अनदर कंडीशन में जब भी आपको ब्रेस्ट में हैवीनेस फीलिंग हो रही हो, दर्द होता हो, हार्डनेस हो जाते हो, पेनफुल कंडीशन होती हो और रेस्ट की कंडीशन में आपको आराम होता है, तो उस कंडीशन में bryonia alba 200 पोटेंसी में सुबह शाम सुबह शाम 15 दिन तक यदि 20 दिन तक कंटिन्यू मेडिसिन दे दे तो यह जो सिम्टम्स होते हैं पूरी तरह से चले जाते हैं। ओनली फॉर bryonia alba में हमें देखने को मिलता है। यदि सुई चुभने जैसा दर्द हो रहा है तो उस कंडीशन में कोनियम मैक और कैल्केरिया कार्ब दिया जाता है। तो यह अनकॉमन सिम्टम्स ओनली फॉर हमें bryonia alba में देखने को मिलता है। नेक्स्ट सिम्टम हमें यहाँ देखने को मिलता है कब्ज की कंडीशन में इस मेडिसिन का यूज किया जाता है। जब भी व्यक्ति को कब्ज की शिकायत है, पानी की प्यास उसमें कम होती है, पानी व्यक्ति कम पीता है और लंबे समय में अत्यधिक पानी पीता है और स्टूल बहुत हार्ड रहता है, स्टूल को पास करते समय काफी ताकत लगाना पड़ता है, तो उस कंडीशन में bryonia alba medicine का यूज किया जाता है।
तो जब भी आपको कब्ज की शिकायत है तब आप 200 पोटेंसी में दिन में एक ही बार इस मेडिसिन का यूज करना है, दो बार नहीं, दिन में एक ही बार सुबह खाली पेट सुबह सुबह आप लेंगे और कंटिन्यूस मेडिसिन को 40 दिन तक आप कब्ज की शिकायत में यूज कर सकते हैं। तो रिजल्ट्स काफी अच्छे आपको देखने को मिलेंगे। नेक्स्ट सिम्टम इसमें हमें यह देखने को मिलता है गठुआ भाव, यानी कि जिन व्यक्ति को आर ए फैक्टर पॉजिटिव है, जिनके व्यक्ति के अंदर आर ए फैक्टर पॉजिटिव है, जिनके अंदर यूरिक एसिड पॉजिटिव पाया जाता है, गठुआ भाव की जिनको शिकायत हो जाती है, तो उस कंडीशन में bryonia alba मेडिसिन व्यक्तियों को दी जाती है। जब भी व्यक्ति गर्म कपड़े से सेकता है, जहां भी दर्द की कंडीशन हो, गर्म कपड़े से सेकता है, रेस्ट की पोजीशन में बैठा रहता है, तो व्यक्ति को आराम हो जाता है। जब भी व्यक्ति कोई काम करता है, हरकत करता है, चलता फिरता रहता है, तो उसकी जो शिकायत है, जो उनका दर्द होता है, वह धीरे धीरे करके बढ़ते चला जाता है। तो यह सिम्टम्स हमें व्यक्ति के अंदर देखने को मिलता है, यानी कि आप रेस्ट पोजीशन में बैठे हुए हैं और फिर आप हिल रहे डोल रहे हैं, तब भी आपकी जो शिकायत है आपकी बढ़ जाती है। तो उस कंडीशन में bryonia alba मेडिसिन यूज की जाती है। साथ में यदि आप आर्निका मोन्टाना 200 पोटेंसी में लेते हैं, साथ में आप रेस्टॉक्स 200 पोटेंसी में लेते हैं, तो रिजल्ट्स और भी अच्छे हमें देखने को मिलते हैं। नेक्स्ट सिम्टम हमें यहाँ देखने को मिलता है आईबीएस के केस में। बहुत सारे ऐसे व्यक्ति हैं जो आईबीएस के केस में बहुत ज्यादा परेशान होते हैं, जिन्हें अर्ली मॉर्निंग डायरिया की शिकायत होती है, जो और अनदर उसमें हमें मेडिसिन में देखने को नहीं मिलती। अर्ली मॉर्निंग डायरिया क्या होता है, जब भी आप बिस्तर में सोए रहते हैं और जैसी सुबह होती है, आप सुबह आपको तुरंत जाना ही पड़ता है और स्टूल जो होता है बहुत ज्यादा लूज हो जाता है। कई बार आपने देखा हुआ है, आप भोजन करते हैं, भोजन करने के बाद भी आपको जाना पड़ता है। ये दो मोर पर्टिकुलर सिम्टम्स हमें bryonia alba में देखने को मिलता है। तो इस तरह की शिकायत आपको बनी हो तो आप bryonia alba 200 पोटेंसी में दिन में एक ही बार आपको लेना है। तो ये कंटिन्यू मेडिसिन हम 40 दिन तक आप ले सकते हैं। तो इसमें ये जो आईबीएस की आपको शिकायत है, जो आपका पेट में आपको दिक्कतें बनी हुई हैं, तो आप इस मेडिसिन को लेते हैं तो वह पूरी तरह से धीरे धीरे करके ठीक हो जाती है। इसके बाद आता है दोस्तों big joint pain. Big joint pain क्या होता है, जैसे आपके घुटने हमेशा दर्द करते रहते हैं, कमर आपकी हमेशा दर्द बनी रहती है, बक्खे आपके दर्द होते हैं, गर्दन में आपको पेन होते रहता है, तो उसमें हम हायर पोटेंसी में मेडिसिन यूज करते हैं। वन एम पोटेंसी में उस मेडिसिन का यूज किया जाता है। महीने में तीन बार सुबह सुबह खाली पेट आपको तीन डोज लेने हैं और तीन दिन रेगुलर लेने हैं और तीन दिन के बाद इस मेडिसिन को आप बंद कर दीजिएगा। आने वाले महीने में यदि आपके बॉडी के दर्द अंदर प्रेजेंट है तभी इस मेडिसिन को रिपीटेशन किया जाता है, अन्यथा इस मेडिसिन को रिपीटेशन करने की आवश्यकता नहीं है। आपका जो बॉडी का जो दर्द है, घुटने का जो दर्द है, बैक पेन की शिकायत है, वह धीरे धीरे करके पूरी तरह से ठीक हो जाती है। वन एम पोटेंसी को यूज करने का यही बेस्ट एक तरीका होता है जो मैंने आपको बताया है।
मदर टिंचर का यूज करने का तरीका ये रहता है कि जैसे आपके घुटने में दर्द हो रहा है तो ये डायरेक्टली मदर टिंचर आप ऑयल के साथ मिला के लगा लीजिएगा। सूजन भी यदि वहां पे हो गई है, दर्द है, रेडनेस है, वह धीरे धीरे करके चली जाती है। साथ में हम वन एम पोटेंसी का डोज ले सकते हैं। मदर टिंचर फॉर्म में भी इस मेडिसिन को हम यूज कर सकते हैं, पर पोटेंसी के फॉर्म में यह रिजल्ट काफी अच्छे देती है और मदर टिंचर को हम अप्लाई कर सकते हैं। जैसे आप घुटनों में अप्लाई कर सकते हैं, कमर दर्द हो रहा है कमर दर्द में आप लगा सकते हैं, और गर्दन में यदि दर्द हो रहा है तो उसमें भी आप इसको यूज कर सकते हैं। नेक्स्ट सिम्टम हमें यह देखने को मिलता है, जब भी व्यक्ति को सर्दी जुकाम प्लस खांसी हो जाती है तो उसमें bryonia alba मेडिसिन का यूज किया जाता है। गले में हल्की सी खुजान जैसी महसूस होती है, हल, पूरी बॉडी में हल्का हल्का दर्द महसूस होता है, प्लस फीवर भी यदि आपको पाया जाता है, बॉडी के अंदर फीवर भी है, तो उसमें इस मेडिसिन का यूज किया जाता है। यदि आपको सर्दी खांसी जुकाम और बुखार प्लस प्रेजेंट यदि हो और हल्की हल्की खांसी चल रही है और मौसम वेदर चेंजेस आपको देखने को मिल रहा है तो bryonia alba medicine 200 potency में सुबह शाम यूज करना, दिन में एक बार नहीं, सुबह शाम यूज करना है। छह दिन यदि कंटिन्यू आप ले लेते हैं तो सर्दी जुकाम बुखार खांसी हमेशा के लिए चली जाती है। नेक्स्ट सिम्टम यहाँ देखने को मिलता है, जिनको भी टाइफाइड का बुखार हमेशा बना रहता है। आपने देखा होगा जब भी किसी को भी टाइफाइड हो जाता है, बैप्टीशिया उन्हें दी जाती है, तो इसमें यदि आपको हमेशा बुखार बना हुआ है, मॉर्निंग में हमेशा बुखार आपको बना रहता है, तो उस कंडीशन को ठीक करने के लिए bryonia alba मेडिसिन का यूज किया जाता है। आप इपिटोरियम पर बैप्टीशिया के साथ भी इस मेडिसिन का यूज कर सकते हैं, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। और 200 पोटेंसी में यूज करनी, ना कि 30 में और ना कि वन एम पे। 200 में यूज करनी है, दिन में एक बार यूज करनी है, रेगुलर आप 40 दिन तक इस मेडिसिन को यूज कर सकते हैं। किसी मेडिसिन के साथ भी यूज कर सकते हैं, यदि सिम्टम्स ज्यादा प्रेजेंट है तो आप किसी मेडिसिन के साथ भी मिला के इस मेडिसिन को यूज कर सकते हैं। दिन में एक ही बार मेडिसिन का यूज करना है। दोस्तों मैं आपको यही कहूंगा कि यदि आपको बहुत ज्यादा क्रोनिक डिजीज है, आपको आर ए फैक्टर काफी लंबे समय से है, तो उस कंडीशन में आप 30 पोटेंसी में लीजिए। 30 पोटेंसी में सुबह शाम सुबह शाम कंटिन्यूस मेडिसिन को बार बार रिपीटेशन भी आप कर सकते हैं। इसके बाद नेक्स्ट सिम्टम हमें यह देखने को मिलता है, जिन भी व्यक्ति के सिर में हमेशा दर्द बना रहता है, हेडेक की समस्याएं उनकी हमेशा बनी रहती हैं, तो वो और तमाम मेडिसिन जैसे यूज की जाती है, जैसे बेलाडोना यूज करते हैं, सिंगोनोरिया यूज की जाती है, क्लोनाइन यूज की जाती है, रेस्टॉक्स यूज की जाती है। उसी तरह से दर्द को, सिर दर्द को ठीक करने के लिए bryonia alba मेडिसिन का यूज किया जाता है। इसका जो दर्द होता है सुबह स्टार्ट होता है, धीरे धीरे करके स्टार्ट होता है और शाम को धीरे धीरे करके बंद हो जाता है। बेटर बाई प्रेशर यानी कि दबाने से रिलीफ महसूस होता है, उस कंडीशन में bryonia alba मेडिसिन व्यक्ति को दी जाती है। जैसे नाइट्रम म्यूर से भी इस मेडिसिन का कंपैरिजन किया जाता है, क्योंकि नाइट्रम म्यूर में भी यह सिम्टम्स हमें देखने को मिलता है, पर यह मॉर्निंग से स्टार्ट होता है, तो हमें उस व्यक्ति को bryonia alba मेडिसिन दी जाती है। यह मोर पर्टिकुलर सिम्टम bryonia alba में हमें देखने को मिलता है।
दोस्तों, यहाँ पूरे जो सिम्टम्स यदि आपकी बॉडी के अंदर प्रेजेंट है तो आप इस मेडिसिन को यूज कर सकते हैं। इसमें कोई भी सिम्टम्स यदि आपकी बॉडी में प्रेजेंट है तब भी आप इस मेडिसिन का यूज कर सकते हैं। मैंने डोज आपको समझा दिया है। कॉम्प्लीमेंट्री की यदि हम बात करें तो रेस्टोस इसकी कॉम्प्लीमेंट्री होती है। कॉम्प्लीमेंट्री का मतलब यह होता है कि आपने bryonia alba मेडिसिन यूज करी और यह सिम्टम्स ठीक हो गए, फिर से आपकी बॉडी के अंदर प्रेजेंट हो गए, फिर से यह बीमारी आपको रिपीट हो गई, जैसे आपने कब्ज के लिए यूज करी, कब्ज ठीक हो गई, फिर से कब्ज की प्रॉब्लम हो गई, तो साथ में आप रेस्टॉक्स मेडिसिन यूज कर लीजिएगा। 200 पोटेंसी में सुबह शाम सुबह शाम 5 दिन आपने ले लिया, इसके बाद मेडिसिन को आप बंद कर दीजिएगा। कब्ज की शिकायत फिर दोबारा नहीं होगी, टाइफाइड की प्रॉब्लम नहीं होगी, दर्द की शिकायत नहीं होगी, आर एफ फैक्टर नहीं होगा। ये सारे जो सिम्टम्स मैंने बताए हैं वो दोबारा आपकी बॉडी के अंदर नहीं आएंगे। तो कॉम्प्लीमेंट्री का मतलब यह होता है। एग्रावेशन विद एमेलियोरेशन क्या होता है, इसका एग्रावेशन क्या होता है, जब भी आप मूवमेंट करते रहेंगे तो आपके शरीर में दर्द बना रहेगा और जैसी रेस्ट पोजीशन में आएंगे तो आपका दर्द धीरे धीरे करके ठीक हो जाता है। यह इसका एग्रावेशन विद एमेलियोरेशन हमें देखने को मिलता है। दोस्तों, आशा करता हूं आप bryonia alba मेडिसिन को अच्छी तरह से समझ गए होंगे। तो यदि यह वीडियो आपको अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक जरूर कर सकते हैं। यदि फैमिली में भी आप शेयर करना चाहें, फैमिली मेंबर्स में भी आप शेयर कर सकते हैं। मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।